घर में दरिद्रता लाती है ये दस बातें। रुक जाती है परिवार की तरक्की। करें ये काम। आज हम आपको कुछ ऐसे vastu दोषों के बारे में बताएंगे जिन्हें समय रहते घर से तुरंत बाहर कर देना चाहिए। घर की सुख शांति का vastuShastra से गहरा नाता होता है, क्योंकि vastu में बताए गए tips घर की सुख समृद्धि को बनाए रखने में मददगार होते हैं। vastu ही है जो घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर कर सकारात्मक लाता है। लेकिन कई बार लाख कोशिशों के बावजूद घर में बरकत नहीं हो पाती है, तो हो सकता है इसकी पीछे की वजह vastu दोष हो। कहा जाता है कि अगर घर में vastu दोष हो तो घर में नकारात्मक ऊर्जा आने लगती है। साथ ही घर में मौजूद vastu दोष की वजह से परिवार के सदस्यों की बरकत रुक जाती है। ऐसे में इस वीडियो के जरिए आज हम आपको कुछ ऐसे vastu दोषों के बारे में बताएंगे जिन्हें समय रहते घर से तुरंत बाहर कर देना चाहिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले chanel को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय श्री कृष्णा लिखना न भूले। नंबर एक, vastuShastra के अनुसार घर की छत पर या सीढ़ियों के आसपास कबाड़ जमा करके नहीं रखना चाहिए। इससे आर्थिक तंगी का तो सामना करना ही पड़ता है, साथ ही घर के लोग भी ज्यादा बीमार पड़ते हैं। नंबर दो, vastu कहता है कि कभी घर की दक्षिण पूर्व दिशा में गेस्ट रूम नहीं बनवाना चाहिए, क्योंकि इस दिशा में गेस्ट रूम होने से धन हानि हो सकती है। vastu के अनुसार यह दिशा धन आगमन की दिशा मानी जाती है। vastu के अनुसार यदि किसी घर की ढलान उत्तर पूर्व की दिशा में ऊंचा हो तो इससे धन के आगमन में रुकावट आती है, इसलिए ऐसा करने से भी बचें। vastu के अनुसार बेडरूम में आईना या शीशा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इससे पति-पत्नी के संबंधों में खटास आती है। साथ ही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी झेलनी पड़ सकती हैं। vastu के अनुसार घर के उत्तर पूर्व में ढलान होना चाहिए और उत्तर पश्चिम का भाग हमेशा ऊंचा होना चाहिए। घर की आलमारी को हमेशा दक्षिण की दीवार से सटाकर रखें और इसका मुंह उत्तर दिशा की ओर रखें। इससे धन लाभ होता है। वहीं दक्षिण दिशा की ओर तिजोरी का मुंह रखने से घर में धन नहीं ठहरता है। vastuShastra के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा को हमेशा साफ रखना चाहिए। इस जगह पर कभी डस्टबिन या भारी सामान नहीं रखना चाहिए। vastu में नल से लगातार पानी का टपकना अशुभ नहीं माना जाता है। कहा जाता है कि नल से पानी के टपकते रहने से आर्थिक परेशानियां होने लगती हैं।
vastu के अनुसार घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में शौचालय नहीं बनवाना चाहिए। vastu की माने तो इस दिशा में शौचालय बनवाने से घर में रहने वाले लोगों की तरक्की रुक जाती है। vastu के अनुसार घर में हमेशा रसोई घर आग्नेय कोण यानी पूर्व दक्षिण दिशा में होना चाहिए। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का निवास होता है। इसलिए गलत दिशा में रसोई घर बनवाने से बचें। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।